Hello everyone, welcome to all of you in exam Guru. दोस्तों FCI AG3 का प्रीलिम्स एग्जाम 1 जनवरी से लेकर 21 जनवरी 2023 तक चला था और 28 फरवरी को प्री का रिजल्ट जारी कर दिया गया, लेकिन रिजल्ट के साथ किसी भी तरह का कट ऑफ का PDF रिलीज नहीं किया गया था। यहाँ पर दोस्तों एक कैंडिडेट ने आरटीआई लगाया था और आरटीआई के थ्रू साउथ जोन के प्रीलिम्स एग्जाम का कट ऑफ का पता चला है। दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में साउथ जोन के प्रीलिम्स का अलग अलग पोस्ट वाइज क्या कट ऑफ गया है और कैटेगरी वाइज आपके क्या कट ऑफ रही है उसके बारे में बताने वाला हूं। इसके अलावा दोस्तों मैंने ईस्ट जोन से अप्लाई किया था तो ईस्ट जोन का भी आरटीआई मैंने लगा रखा है इसके प्री का कट ऑफ को लेकर। तो आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर इसके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। जैसे ही आरटीआई का रिप्लाई आता है तो मैं आपको इसी चैनल के थ्रू ईस्ट जोन के कट ऑफ के बारे में भी बता दूंगा। तो चलिए दोस्तों अब ज़्यादा टाइम स्पेंड ना करते हुए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि साउथ जोन में अलग अलग पोस्ट में कैटेगरी वाइज कट ऑफ क्या गई है। सो गाइज ये रहा आरटीआई रिप्लाई, आप यहाँ पर देख सकते हो साउथ जोन का FCI AG3 pre examination जो कि फर्स्ट जनवरी से लेकर ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी तक हुआ था और यहाँ पर जितने भी कट ऑफ दिए गए हैं वो आउट ऑफ हंड्रेड हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूँ डिपोट जोन की। हो सकता है कि आपको ये सारे मार्क्स क्लियरली विजुअल नहीं हो, इसलिए मैं आपको कैटेगरी वाइज कट ऑफ यहाँ पर बता देता हूँ। डिपोट जोन में दोस्तों अनरिजर्व कैटेगरी के लिए कट ऑफ गया है 68.25, ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ है 54.25, ओबीसी का कट ऑफ है 63.75, इसके बाद एसटी का कट ऑफ है 57.25 और एससी का कट ऑफ 55 गया है। इसके अलावा जो आपके पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं और एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हैं उनका कट ऑफ भी आप इधर राइट साइड में देख सकते हो। इसके बाद सेकंड पोस्ट है असिस्टेंट ग्रेड थ्री टेक्निकल का। इसमें अनरिजर्व कैटेगरी का कट ऑफ है 61.75, ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ काफ़ी लो गया है टेक्निकल पोस्ट के लिए, ओनली 21.50 है। ओबीसी कैटेगरी में कट ऑफ है 42.50, एसटी कैटेगरी का कट ऑफ गया है टेक्निकल पोस्ट के लिए 31.25 और एससी कैटेगरी का कट ऑफ है 35.50। इसके बाद नेक्स्ट पोस्ट है असिस्टेंट ग्रेड थ्री अकाउंट्स का। अकाउंट्स में अनरिजर्व कैटेगरी का कट ऑफ काफ़ी लो रहा है, ओनली 49 मार्क्स हैं। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का कट ऑफ और लो गया है यहाँ पर 17.25, ओबीसी का कट ऑफ है 42.50, एसटी का कट ऑफ है 34.50 एंड एससी का कट ऑफ 32 गया है। फिर इसके बाद है assistant grade three general post. इसके लिए आप सभी लोग वेट कर रहे थे। जनरल पोस्ट के लिए अनरिजर्व कैटेगरी का कट ऑफ 69.75 गया है और अगर मैं इसे कंपेयर करूं डिपोट के पोस्ट से तो लगभग एक नंबर ज़्यादा कट ऑफ यहाँ पर आपके देखने को मिले हैं। इसके बाद ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का कट ऑफ है 56.75, ओबीसी कैटेगरी का कट ऑफ गया 66.75, एसटी कैटेगरी का कट ऑफ है 58.25 और एससी कैटेगरी का कट ऑफ 62 गया है।
इसके बाद असिस्टेंट ग्रेड थ्री में जो हिंदी का पोस्ट था, यहाँ पर अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 5.50 कट ऑफ गया है, जो कि बहुत ही ज़्यादा लो है दोस्तों। आउट ऑफ 100 अगर 5.50 कट ऑफ जा रहा है तो शायद ईडब्ल्यूएस में कोई वैकेंसी नहीं थी, तो यहाँ पर ईडब्ल्यूएस का ब्लैंक है। ओबीसी में कट ऑफ 0.00 गया है। अब यहाँ पर ऐसा क्यों है इसके बारे में मुझे नहीं पता, मैं इसकी वैकेंसी देखने के बाद कमेंट बॉक्स में क्लेरिफाई कर दूंगा। एसटी कैटेगरी में कोई भी यहाँ पर वैकेंसी नहीं होगी, इसलिए ब्लैंक है। और एससी कैटेगरी में ओनली 1.75 गया है। फिर इसके बाद स्टेनो ग्रेड थ्री का है। स्टेनो ग्रेड थ्री में ओनली अनरिजर्व कैटेगरी में वैकेंसी थी और इसका कट ऑफ गया 33.25। इसके बाद एक और पोस्ट यहाँ पर था जूनियर इंजीनियर सिविल इंजीनियरिंग में, तो यहाँ पर अनरिजर्व कैटेगरी का कट ऑफ है 57.75। ईडब्ल्यूएस में कोई वैकेंसी नहीं है तो ब्लैंक है। ओबीसी का कट ऑफ गया 50 मार्क्स। एसटी कैटेगरी में वैकेंसी नहीं थी और एससी कैटेगरी में 44.25 गया है। इसके अलावा आप इधर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट का भी कट ऑफ रिस्पेक्टिव देख सकते हो कि अलग अलग पोस्ट के लिए क्या गई है। सो गाइज ये था आपका FCI AG3 Prelims South Zone के अलग अलग पोस्ट की कैटेगरी वाइज कट ऑफ। इसके अलावा बाकी जोन्स के जैसे ही आरटीआई रिप्लाई आते हैं तो उसके बारे में मैं आपको कट ऑफ का डिटेल्स इसी चैनल पर दे दूंगा। सो गाइज फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें। इसके अलावा दोस्तों आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, इसके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें।